मैं लोको पायलट हूँ,
कितने साल से?
पैंतीस साल से चला रहा हूँ।
कैसी क्या क्या सर्विसेज मिलती है?
सर्विस सर्विस यहाँ पे अच्छी है, एसी की सुविधा है, आपकी कोई समस्या नहीं है, बेडशीट वगैरह कोई समस्या नहीं है।
जी।
हम अपना राशन देते हैं और ये बना खाना बहुत ही बढ़िया।
खाना कैसे मिलता है आपको? खाना बढ़िया है।
हाँ, गाड़ी हम अपना राशन देते हैं तो नेचुरल है, जो हमें राशन बन के प्रिपरेशन प्रिपरेशन का काम है यहाँ पे,
हम्म
हम्म।
जो प्रिपरेशन होगा वो हमें मिलेगा, बढ़िया बनाते हैं, कोई समस्या नहीं है।
जी।
खाना पानी सोने की
हाँ, नहीं कोई समस्या नहीं है, ठंडे का पानी, ठंडा पानी व्यवस्था है और कोई समस्या नहीं है इसके हिसाब से।
हम्म। शिफ्ट कितने टाइम की होती है?
नहीं, शिफ्ट नहीं, हम गाड़ी लेके आए थे रात को छब्बीस पंद्रह जी।
हाँ हाँ।
इसके बाद अब रेस्ट मिला है, पूरा भरपूर रेस्ट मिला है और अब शाम को सत्रह बजे जाएंगे।
कितने घंटे का रेस्ट है?
रेस्ट लिंक का रेस्ट होता है, जैसे कि हम कोई भी गाड़ी लेके आते हैं, हमारा एक लिंक होता है प्रॉपर, हमें ये गाड़ी लेके आनी है, इसके बाद लेके लेके आनी है, तो वो बिल्कुल रेस्ट रूल से लिंक बनता है।
हम्म। हम्म।
अभी अभी हमें आए थे रात को सुबह पाँच बजे आए थे और शाम को पाँच बजे, लगभग दस घंटे ज़्यादा का रेस्ट है।
हाँ जी। इंजन में क्या कोई दिक्कत होती है जब आप गाड़ी चलाते हैं कोई ऐसी?
नहीं, कोई समस्या नहीं होती,
जी।
गाड़ी चलाने में कोई असुविधा नहीं है।
जो फैसिलिटी यहाँ पे है रनिंग रूम में वो बहुत अच्छी है। एयर कंडीशन रूम है यहाँ पे, आ, उनको रेस्ट की फैसिलिटी है। इसके अलावा अगर वो फुट मसाज या कुछ और तरह का उनको सर्विसेज चाहिए तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। आ, अगर आपने नीचे देखा कि आ, जो है वो लाइब्रेरी भी है, अगर आप पेपर पढ़ना चाहो, अखबार पढ़ना चाहो, मैगजीन देखना चाहो। और उसके अलावा आपने जैसे ड्राइवर साहब ने बताया है, लोको पायलट साहब ने बताया है कि पर्याप्त रेस्ट मिलती है। अगर आप ऑल इंडिया लेवल पे देखें तो करीब जो एवरेज ड्यूटी नौ घंटे अठारह मिनट, नौ घंटे बीस मिनट की बनती है। इसके अलावा कम भी बनती है, लेकिन इतनी एवरेज ड्यूटी बनती है। मैं ये मैं हो सकता है कि इसमें एक दो घंटा कई बार कुछ छुटपुट केसेस में ड्यूटी करनी पड़ती होगी, बट जैसे लोको पायलट साहब ने बताया है कि पर्याप्त मात्रा में उनको रेस्ट मिल रहा है और यहाँ पे फैसिलिटी अच्छी है।
हम्म।
यहाँ पे कोई भी आ, खाना भी उन्होंने बोला कि अच्छा है, जो राशन बनाया दिया जाता है उसके हिसाब से उनकी अपनी मनपसंद का खाना बन के आता है।
सर, जो सांसद यहाँ पर आए थे उन्होंने एक सवाल ये भी, जो उन लोको पायलट से बात की थी, उन्होंने कहा था कि शिफ्ट जो है वो चौदह चौदह घंटे की हो जाती है, नाइट शिफ्ट ज्यादा करवाते हैं।
मैंने वही आपको बताया है कि एवरेज ड्यूटी अगर आप पूरे लोको पायलट की निकाल के देखें, नौ घंटे अठारह मिनट ओवरऑल बनता है इंडियन रेलवे लेवल पे। कुछ केसेस केसेस में अपवाद हो सकता है, कुछ केसेस में कम भी रहता होगा। अब जैसे इनकी ये जिस ट्रेन को लेके आए हैं वो ट्रेन का एक लिंक होता है, लिंक में हो सकता है इनको आठ घंटे या सात घंटे का काम करना पड़ता हो, फिर बारह घंटे का रेस्ट हो या आठ घंटे का रेस्ट हो, लिंक के हिसाब से गाड़ी। और आपको पता है कि आपको इतने घंटे काम करना है, फिर इतने घंटे आपको रेस्ट मिलेगा और नेक्स्ट गाड़ी के लिए आपको फिर इतने बजे जाना है, तो आप पूरी तरह अपना रेस्ट और खाना पीना आप आराम से प्लान कर सकते हो।